हेलो फैंस कैसे हैं आप सब उमीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टड़ी बलकुल अच्छी चल रही होगी तो आज इस वीडियो में डिसकस करेंगे जिसमें की फीटर, टर्नर, मसिनिस्ट यानि की इन सभी ट्रेडों का जो प्रिवियस जो एजाम हुआ था उन सभी कोस्टन्स को इसी वीडियो में डिसकस करेंगे तो यह प्रेक्टिस सेट 40 रहने वाला है और इसके पहले मैंने 39 सेट दे रखा है और GK और GS जो है उसका भी मैंने सेट दे रखा है अगर आप लोगों ने इस वाले वीडियो को भी नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं और मैंने exam oriented जो वीडियो है उसको भी दे रखा है खाजाना वीडियो के नाम से इस वीडियो में केबल वैसा ही टॉपिक है जो आपके exams में आते ही आते हैं तो यहां से यानि कि अगर आप खाजाना वीडियो वीडियो है वह अगर आप देख लेते हैं तो वहां से आपको दो या तीन निमर आपके पक्के हो जाएंगे अगर आपको friends free PDF चाहिए तो आप हमारे telegram को जोईन कर सकते हैं telegram का link description में दिया है वहां से जाकर जोईन कर सकते हैं और यह जो ख़ाना वीडियो है इसका भी जो वीडियो का जो लिंक है वो भी description में आपको मिल जाएगा तो अगर आपकी त्यारी पक्की होगी तो आपकी सेलेक्शन भी पक्की होगी तो आईए अब स्टार्ट करते हैं तो कोस्टा नमर फर्स्ट है थ्रेड के जुकाव और अक्ष के लंबवत खीजी गई एक कालपनिक रेखा कि बीज के कौन को किस नाम से जाना जाता है तो इसका राइट आंसर हो जब ऑप्सन भी यानि कि हैलिक्स कौन के नाम से जाना जाता है अब देख लेते हैं कि ये कौन से एक्जाम में और कब पूछा गया हुआ प्रस्ट है तो ये UPRB UNL फीटर 2021 में पूछा गया हुआ प्रस्ट है यानि कि पिछले वर्स ये कौशन पूछा गया हुआ था अब देख लेते हैं कि जो इंपर्टन जो पाइंट है इसी से रिलेटर उन सभी को डिसकस कर लेते हैं जैसे थ्रेड के जुकाओ और अक्ष के लंबवत खीची गई एक कालपनिक रेखा के बीच के कोन को हैलिक्स कोन यानि की हैलिक्स एंगल कहा चाता है अब देख लेते हैं पीच के बारे में डिसकस कर लेते हैं जैसे एक चूड़ी के center में दूसरी चूड़ी के center के बीच की दूरी को पीचे कहते है अब lead के बारे में भी discuss कर लेते हैं जैसे screw thread एक चकर में जितनी दूरी तैक करती है वह उसकी lead कहलाती है फिर कहा जाता है सिंगल start वाली चूड़ी में lead और पीच बराबर होते है अगला कोशन है कोशन नमबर सेकेंड थ्रेड के दोनों की नारों को मिलाने वाली इसकी उपड़ी सत्व को किस नाम से जाना जाता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ओप्शन डी यानिकी क्रेश्ट के नाम से जाना जाता है अब देख लेते हैं कि ये कौन से एक्जाम में और कब पूछा गया हुआ प्रस्ण है तो ये UPRB UNL Feeder 2021 में पूछा गया हुआ प्रस्ण है अब जो important point है उसको भी discuss कर लेते हैं जैसे thread के दोनों की नारों को मिलाने वाली उपड़ी सत्था को crest के नाम से जाना जाता है अगला question है question number 3 दिये गया विकल्पों में से pipe thread के मानक स्वरूप की बहचान करें तो इसका राइट answer हो जगा option B यानि कि BSP अब देख लेते हैं कि ये कौन-कौन से exam में और कब पूछा गया हुआ प्रस्ण है तो ये DMRC maintainer feeder 2018 में पूछा गया हुआ प्रस्ण है और DMRC maintainer feeder 2017 में भी पूछा गया हुआ प्रस्ण है अब जो important point है उन सभी को भी discuss कर लेता है जैसे ब्रिटिस standard pipe thread का प्रियोग gas एवं water pipe के जोरों के लिए किया जाता है अगला इसका point है BSP thread का चूड़ी का जो कोन होता है वो 55 degree होता है अगला इसका point है British standard fine thread का प्रियोग कमपन वाले अस्थानों पर अधिक किया जाता है अगला इसका point है British association thread यानि कि BA thread का चूड़ी कोन 47.5 degree होता है अगला इसका point है BA thread का प्रियोग सुख्ष में कमपोनेंट्स और मेजरिंग गेज के लिए किया जाता है अगला इसका point है British standard width worth thread का चूड़ी कोन जो होता है वो 55 degree होता है अगला question है question number fourth जब अनुपड़ियुक्त भार सदेव एक दिशा में ही होता है तो किस प्राकार के thread को वड़ियता दी जाती है तो इसका right answer हो जाक option B यानि कि buttress thread यानि buttress तो thread है उसको वड़ियता दी जाती है अब देख लेते हैं कि ये कौन-कौन से exam में और कब पुछा गया हुआ प्रस्न है तो ये isro technician b feeder 2020 में पुछा गया हुआ प्रस्न है और dmrc maintainer feeder 2018 में भी पुछा गया हुआ प्रस्न है अब कुछ important जो point है उन सभी को discuss कर लेते हैं जैसे जब अनुपड़ियुक्त भार सदेव एक दिशा में होता है तो buttress thread का प्रियोग किया जाता है इसका प्रियोग बड़ी बड़ी वाइसो के spindle पर किया जाता है buttress thread का thread कौन जो होता है वो 45 degree होता है अगला question है question number 5 एक में चूड़ियों में चूड़ियों का कौन है तो इसका right answer हो जाग option C यानि कि 29 degree होता है एक में जो चूड़िय होती है उसका जो angle जो होता है वो कितना होता है तो 29 degree होता है अब देखर जाते हैं कि कौन कौन से exam में और कभ पुछा गया प्रस्त है तो यह इसरोट technician be feeter 2016 में first shift में पूछा गया प्रस्त है और UPRB UNL feeter 2015 में भी पुछा गया प्रस्त है और IOF feeter 2015 में पूछा गया प्रस्त है और भेल हैदराबाद फीटर 2014 में पूछा गया वाग प्रस्थ है यानि कि ये जो प्रस्थ है ये बहुत ही जादा इन्पोर्टेंट है आपके एक्जाम के पॉइंट भी उसे क्योंकि ये चार बार रिपीट हो चुका है ऐसा भी हो सकता है कि आपके भी एक्जाम में ये क्वेशन रिपीट हो इसलिए इस क्वेशन को आप अच्छे से याद कर ले अब जो इन्पोर्टेंट पॉइंट है उन सभी को डिसकस कर लेते हैं एक में चूडियों की आक्रती वर्गकार चूडियों का विक्सित रूप है इसके चूडि कौन 29 डिडी होने के कारण इस प्रकार की चूडियों का पड़ियोग ऐसे अस्थान पर किया जाता है जहां इसके साथ मिल्ले वाला नट सीग्रता से लगाना हो यह चूडि अधिक लोट सहन कर सकती है अगला कुस्टन है कुस्टन नमबर 6 मिट्रिक पेंच में पीच ब्यास पर पेंच की मोटाई कितनी होगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएक आप्सन ए यानि की हाफ आफ आफ दा पीच यानि की पीच का आदा अब दिख लेते हैं कि यह कौन से एकजाम में और कब पूछा गया वाफ प्रस्टन है तो इसरो टेकनीशन भी फीटर 2016 में पूछा गया वाफ प्रस्टन है अब जो इंपोर्टन पॉइंट है उसको भी डिसकस कर लेते हैं जैसे मिट्रिक पेंच में पीच ब्यास पर पेंच की मोटाई पीच का आधा होता है अगला कोशन है कोशन नमबर 7 बट्रेस थ्रेट का कौन है तो इसका राइट आंसर होज़ेगा उप्शन C यानि कि 45 टीगरी है यह किसका है तो बट्रेस थ्रेट का एंगल है अब देख लेते हैं कि कौन कौन से एकजाम है और कब पूछा गया हुआ प्रस्न है तो यह इसरो टेक्निशन बी टर्नर 2015 में पूछा गया हुआ प्रस्न है और NTPC फीटर 2014 में भी पूछा गया हुआ प्रस्न है अब जो important जो point दिया गया है उसको ध्यान से देख लेते हैं जैसे एक तरफ दिया गया है चूरी के प्रकार दिया गया है और एक तरफ cone यानि कि angle दिया गया है तो British Standard Wheat Worth जो है इसका जो angle जो होता है वो कितना होता है तो वो 55 degree होता है British Association जो होता है इसका कितना होता है तो 47.5 degree होता है Bertres Thread जो होता है इसका कितना होता है तो 45 degree होता है एक में जो Thread है इसका कितना होता है तो 29 degree होता है इसलिए इस चारों को आप अच्छे से याद कर लें अगला question है question number 8 किसी थ्रेड के प्रभावी ब्यास को कौन से बिधी द्वारा मापा जाता है तो इसका राइट आंसर हो जागा option D यानि कि उप्युक्त सभी अब देख लेते हैं कौन कौन सा तो इस कुरू थ्रेड माइक्रो मीटर से भी इसके भी द्वारा थ्री वार मेथड के भी द्वारा तू वार मेथड के भी द्वार यानि कि इन तीनों मेथडों के द्वारा अब दिख लेते हैं कि ये कौन से एक्जामे और कशा गओ प्रस्थन है तो इसरो टैक्निशन बी टर्नर 2016 में पुछा गया हुआ प्रस्थन है अब जो important point है उसको भी discuss कर लेते हैं जैसे बाहरी चोड़ी के परभावी ब्यास या पीच ब्यास को मापने के लिए निम्रली खित में से कोई भी एक बीधी अपनाई जा सकती है कौन-कौन सा अभी हम लोगों ने अभी उपर options में भी देखा कि thread micrometer में ठट के द्वारा, two wire method के द्वारा, three wire method के द्वारा यानि कि इन तीनों में से किसी के द्वारा अगला इसका point है दो तार भी धी यानि two wire method से प्रभावी ब्यास ग्याद करने में ब्यास मापी मसीन का परियोग किया जाता है अगला question है, question number 9 turn buckle में चूडी helix है तो इसका right answer होचाएक option D यानि कि both A and B, यानि कि A and B दोनो कौन-कौन सा ये भी देख लेते हैं तो left hand, right hand, दोनो अब देख लेते हैं कि ये कौन से एक्जामे और कब पूछा गया वो प्रस्तन है तो ये ISRO Technician B Turner 2017 में पूछा गया वो प्रस्तन है ऐसा नहीं है कि ये जो ISRO के एक्जाम में पूछ लिया गया है तो दूसरे एक्जाम से में नहीं पूछा जाएगा ये Bale में भी पूछा जा सकता है, ALP में भी पूछा जा सकता है ये जो कोस्स जो दिये जाते हैं ये सब कोस्स रिपीट होते रहते हैं इसलिए आप ये ना सुचे कि ये ISRO का है तो DRDO में नहीं आएगा ऐसा नहीं है अब आप जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है उन्स सभी को डिसकस कर लेते हैं टर्न बकल में चूड़ी हैलिक्स, वामा वर्ती तथा दक्षिना वर्ती दोनों होते हैं यानि कि लेफ्ट हैंड और राइट हैंड दोनों होते हैं अगले इसका पॉइंट है टर्न बकल, रसियो, केबलो, टाइ राइट्स और अन्य तनाव विप्तु, पर्णालियों के तनाव या लंबाई को समायोजित करने का एक उपकरन है अगला कोस्टन है कोस्टन नमर टेन चूड़ी की कैचिंग से सम्बंदित है तो इसका राइट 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 रोज़े का उप्सन ए यानि कि थ्रेड काटिंग इन लेथ यानि कि लेथ में चूड़ी करतान और ये जो प्रस्थन है ये इसरो टेक्निशन बी टर्नर 2017 में पूछा गया हुआ प्रस्थन है अब जो इंपोर्टेंट पॉइंट है उसको डिस्कस कर लेते हैं जैसे लेथ मसीन पर चूड़ी काटने के लिए थ्रेड कैचिंग वीधी का प्रयोग किया जाता है टूल को बार बार एक ही रास्ते पर चलाने के लिए जिस वीधी का प्रयोग किया जाता है उसे ध्रेड कैचिंग कहते है अगला कोशन है कोशन नमर 11 नीचे सुची बद आजारों में से HSH पेच को द्रिडी कडित करने के लिए उत्तम आजार है तो इसका राइट आजर होचे को आप्शन ए यानि की एलन की अब देख लेते हैं कि यह कौन से एकजामे और कब पूछा गया हुआ प्रस्न है तो यह इसरो पलंबर 2019 में पूछा गया हुआ प्रस्न है अब जो इंपोर्टन पॉइंट है उन सभी को डिसकस कर लेते हैं जैसे HSH पेच को द्रिडी करित करने के लिए उत्तम ओजा एलन की है अब एलन कुझी यानि कि एलन की के बारे में देख लेते हैं तो यह एक सरल उकरन है जिसका प्रियोग बोल्ट और सिकंजा को उसके सिर में हेक्सागोनल साकेट के साथ कसने के लिए प्रियोग किया जाता है आम तोर पर यह हाई कार्बन स्टील के हेक्सागोनल रॉड के एक टुकरे से बनाया जाता है यानि कि बनता है जो स्कुरू के साकेट में असानी से फिट होने के लिए होता है अगला कोशन है कोशन नमबर 12 एक दूई प्रारंभन थ्रेड यानि कि डबल स्टार्ट थ्रेड के लिए होता है तो इसका राइट आंसर होचे का आप्शन है यानि कि लिड इस ट्वाइस तपीच यानि कि लिड इस पीच से दुगुना है अब देख लेते हैं कि ये कौन से एक जाम में और कब पूचा गया हुआ प्रस्न है तो ये इस रूप पलंबर 2019 में पूचा गया हुआ प्रस्न है अब जो इंपोर्टेंट पॉइंट है उनसा भी को डिसकॉस कर लेते हैं जैसे दुई प्रारंबन थ्रेड के लिए लीड पीच से दुगुना होता है जैसे कि एक फॉर्मूला है ल बराबर 2B अगला कोस्टन है कोस्टन नमबर 13 ISO मिट्रिक थ्रेड में का कौन होता है तो इसका राइट आंसर हो जागा option B यानि कि 60 degree होता है अब देख लाते हैं कि कौन कौन से एक्जाम में और कब पूछा गया हुआ प्रस्टन है तो इस रोग पलंबर 2019 में पूछा गया हुआ प्रस्टन है इस थ्रेड की जो गहराई होती है वो 0.614 इंटू पीछ होती है ये सिमेट्रिक भी सेप का थ्रेड है अगला कौस्टन है कौस्टन मर 14 किसके द्वारा निर्मित जोड एक अस्थाई जोड है तो इसका राइट आंसर हो जाग option B यानि कि थ्रेडेड आप देख लेते हैं कि ये कौन से एकजाम है और कब पूछागया हुआ प्रस्टन है तो ये RRBALP feeder 2019 में थर्ड सिप्ट में पूछागया हुआ प्रस्टन है अब जो important point है उन सभी को discuss कर लेते हैं जैसे थ्रेडेड द्वारा निर्मित जोड और अस्थाई जोड होता है इसमें किसी बेनलाकार या संक्वाकार सतह पर जौब को स्थिर गती से घुमा कर और औजार को जोब के प्रती चक कर चूड़ी की पिछ की दर पर आगे बढ़ाते हुए हैलिकल खांचा काटा जाता है अगला question है question number 15 प्रती इंच थ्रेड की संख्या की जाँच किसके द्वारा की जा सकती है तो इसका right answer हो जाएक option यानिक screw पीछ गेज के द्वारा अब देख लेते हैं यह कौन सी एक्जाम में और कब पूछा गया हुआ प्रस्न है तो यह RRB ALP feeder 2019 में 3rd shift में पूछा गया हुआ प्रस्न है अब जो important जो point है उन सभी को discuss कर लेते हैं जैसे प्रती इंच thread की संख्या की जांच screw पीछ गेज द्वारा की जाती है इसे thread गेज भी कहा जाता है या फिर कहते हैं इसका प्रियोग screw चूडी की पीछ अथवा lead को मापने में होता है यह page पर यह tap किये गए छेद में thread की पीछ का निर्धारन करता है अगला question है question number 16 बाह या thread काटने के लिए पढ़ियुक्त करतन उपकरन यानि की cutting tool है तो इसका right answer हो जब option D यानि की die अब देख लेते हैं कि कौन से exam में और कब पूछा गया हूँ प्रस्न है तो यह RRB ALP Mechanic Diesel 2019 में first script में पूछा गया हूँ प्रस्न है अब जो important point है उन सभी को discuss कर लेते हैं जैसे बाहे thread काटने के लिए die डाई का तथा आंतरिक thread काटने के लिए tap का प्रियोग किया जाता है अगला इसका point है drill का प्रियोग छीदर बनाने वा रीमर का प्रियोग छीदर को सही माप में लाने वा finish करने के लिए होता है अगला question है question number 17 मानक pipe fitting ऐसे thread से युक्त है जो किसके अनुरूप है तो इसका right answer होचे का option C यानि कि BSP thread के अनुरूप है अब देख लेते हैं कि यह कौन से exam में और कब-कब पूछा गया हुआ प्रस्न है तो यह isro technician b feeder 2019 में पूछा गया हुआ प्रस्न है और isro technician b feeder 2015 में भी पूछा गया हुआ प्रस्न है अनि कि दो exams में पूछा गया हुआ प्रस्न है अब देख लेते हैं कि जो important point है उन सभी को discuss कर लेते हैं जैसे मानक pipe fitting में BSP thread प्रदान किया जाता है BSP thread का प्रियूब gas एबं water pipe के जोड़ों के लिए किया जाता है जिससे पानी या gas leak ना हो अगला question है question number 18 page jack में किस प्राकार के धागे कपड़ियों किया जाता है तो इसका right answer हो जगा option D यानि कि square अब देख लेते हैं कि ये कौन से exam में और कब पूछा गया हुआ प्रस्न है तो ये RRB ALP feeder 2019 में first receipt में पूछा गया हुआ प्रस्न है अब screw jack के बारे में देख लेते हैं तो इससे कम प्रियास यानि कि effort लगा कर अधिक बार उठाए जाता है यह एक उत्थापक मसीन है इसमें वर्गाकार यानि कि square चूड़ी का प्रियोग किया जाता है वर्गाकार चूड़ी में घर्सन बहुत कम होता है अगला कोस्टन है कोस्टन नमबर 19 निम्न में से कौन सी चूड़ी है समलंबी होती है तो इसका right answer हो जाएक option B यानि कि एक में चूड़ी जो होती है वो समलंबी होती है और ये जो प्रसन है ये RRBALP 2019 में first shift में पूछा गया हुआ प्रसन है अब जो important point है इसी से related उस सभी को discuss कर लेते हैं जैसे एक में चूड़ी है समलंबी होती है इस चूड़ी का चूड़ी कोन जो होता है वो 29 degree होता है इस चूड़ी का प्रियोग ऐसे अस्थान पर किया जाता है जहां इसके साथ मिलने वाला नट सीघरता से लगाना हो जैसे लेत मसीन में हाफ नट से चूड़ी काटते समय अगला question है question number 20 यदि lead का मान पीच के मान से दोगुना हो तो इस प्राकार के thread को कहा जाता है तो इसका right answer हो जाएगा option A यानि कि double start thread कहा जाता है अब देख लेते हैं कि ये कौन से एक्जामे और कब पूछा गया हूँ प्रस्न है तो ये RRB ALP feeder तो 2019 में second shift में पूछा गया हूँ प्रस्न है अब जो important point है उन सभी को discuss कर लेते हैं जैसे यदि lead का मान पीच के मान का दुबुना हो तो इस प्राकार के thread को double start thread कहा जाता है इसका अगला point है किसी screw पर चलता हुआ nut एक चकर में जीतनी दूरी चलता है वो उसकी lead कहलाती है अगला point है single start चूड़ी में lead वो पीच समान होती है अगला इसका point है multi start चूड़ी में lead पीच तथा number of thread start के गुनन फल के बराबर होता है जैसे कि lead बराबर पीच इन्टू number of thread start तो friends आज के लिए इतना ही वीडियो कैसा लगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और bell icon को दबाएं ताकि notification आपको time से मिल सके और आप update रह सके और friends अगर आपको free pdf चाहिए तो आप हमारे telegram को join कर सकते हैं telegram का link description में दिया है वहाँ से जाकर join कर सकते हैं और अगर आपको जो exam oriented जो videos है अगर उसको देखना है तो खा जाना video के नाम से है वह भी आपको description में उसका उस video का भी link मिल जाएगा वहाँ से जाकर आप check out कर सकते हैं thanks for watching हाँ north नाम जाम उसानि हो आपको से जाकरी जे British भाहर झाकर आपको प्रों प्रता है कर सकते ही झाघ जाँ़ ride